हमारे Khyaal की जो कम्युनिटी है, it is a collective of seniors all around the country. India के सारी जगह से हमारे seniors एक साथ जुड़ते हैं। सभी लोग 55 एज के ऊपर हैं, लाइक माइंडेड हैं, एक साथ आके बहुत सारे ऑनलाइन सेशंस एंजॉय करते हैं। सुबह के 8 बजे से हम स्टार्ट करते हैं, then 11 बजे हमारा सेशन रहता है, जहाँ पे हम लोग कुछ और नए नए चीजें सीखते हैं। कभी हम लोग फूड बनाते हैं, एक दूसरे को दिखाते हैं, कभी हम लोग अंताक्षरी गाते हैं। 3 बजे का हमारा एक सेशन होता है। If you have any queries regarding the Khyaal card, regarding the Khyaal app, then you can come for the 3 p.m. session. And 5:30, like today's session, we have another session where if you have any queries, if you have any thing to learn, you can see the app कि हमारे क्या है, हमारे शेड्यूल में क्या है, उसी अकॉर्डिंग आप लोग आके हमारे सेशंस को एंजॉय कर सकते हो। सारे सेशंस को आपको Khyaal के ऐप से ही ज्वाइन करनी है। आपको Khyaal ऐप तो इंस्टॉल करना ही करना है आपके फोन में। मेरा नाम है चिन्मयी, मेरे साथ मेरे टीम मेंबर्स हैं राइसा जी, योगिनी जी, ग्लोशेल और विकास जी। साथ ही हमारे साथ है बाप्टिस्ट सानिया और जानवी। अभी हम चलते हैं आज के टॉपिक के तरफ, जो हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम ग्रीटिंग कार्ड्स बना सकते हैं हमारे फोन में ही। कोई भी दूसरा आपको लैपटॉप नहीं चाहिए, दूसरा इंस्ट्रूमेंट नहीं चाहिए आपको, बस एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है आपके फोन में जिसका नाम है Canva। वो Canva application जब आप इंस्टॉल कर लेते हो तो आप उसको यूज कर सकते हो। बहुत ही इजीली आप इस एप्लीकेशन को यूज करके देख सकते हो। मैं अभी अपना फोन का स्क्रीन आपको शेयर करके दिखाऊंगी, क्योंकि आज का हम जो भी सीखने वाले हैं सारा कुछ हमारे फोन में ही हम सीखने वाले हैं। आपको अभी दिख रहा होगा, ये है मेरा फोन का स्क्रीन। मैंने इस ऐप को मेन्यू से ऊपर मैं लेके आई हूँ सो that easily हमको मिल जाए। बट आप अगर इसको इंस्टॉल करते हो तो आपके फोन के मेन्यू में ही ये एप्लीकेशन कहीं ना कहीं होगा। अब आपको क्या करना है, ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर, आपका एंड्रॉइड एंड आईफोन दोनों एप्लीकेशन में आ जाएगा। सो ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर में जाके आपको Canva सर्च करनी है और इंस्टॉल करनी है। हमने आगे इसी ऐप में हमने देखा था कि हम कैसे कोलाज बना सकते हैं, कैसे हम फोटोज को एडिट कर सकते हैं। तो same application we are using, we are not using any other different application for the feasibility of all of you. एक ही जगह पे आपको सब आप कर सकते हो एक ही एप्लीकेशन में। This is the spelling CANVA, Canva. आप लोग अगर चाहो तो आप लोग इसको लिख लीजिएगा, इसका स्पेलिंग है CANVA। एक बार मैं जब एक आपको बना के दिखा दूंगी greetingcard, उसके बाद आप लोग का अगर कोई क्वेश्चंस होते हैं you can raise your hand and ask me any questions you have. उसके बाद हम लोग और एक बनाने के लिए देखेंगे। We'll see making two greetings cards today. First one I'll make. After that if you have any questions you can raise your hand and ask me. We'll start. एक बार जब हम इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं उसके बाद हम जब ओपन करते हैं तो ऐसा एक स्क्रीन हमारे फोन में खुलता है।
यस, एक होम पेज खुल जाएगा। लॉगिन आपको करना है आपके ईमेल आईडी से या फिर आपके फेसबुक आईडी से आप लोग लॉगिन कर सकते हो, जिससे भी आपको पसंद है उसी से आप लॉगिन कर सकते हो। ये एक फ्री एप्लीकेशन है और पेड वर्जन भी आता है। फ्री में भी आपको यहाँ पे बहुत कुछ मिल जाएगा एक्सप्लोर करने के लिए, एडिट करने के लिए, बनाने के लिए, तो आप उसको भी ले सकते हो। अगर आप उससे ज्यादा चाहते हो कि यहाँ पे जो एडिशनल फीचर्स होते हैं वो सब एडिशनल फोटोज, एडिटिंग्स होते हैं, तो आप पेड वर्जन के लिए भी जा सकते हो। बट कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है that you have to go for the paid version only. एक बार जब हम ऐसे स्क्रीन पे आ जाते हैं, जब खुल जाता है, उसके बाद हम यहाँ पे देख पाएंगे कि ऑलरेडी हमारे पास कितने सारे फीचर्स हैं। देखिए, इस स्क्रीन को बस मुझे स्क्रॉल करना है नीचे से ऊपर की तरफ, I am just scrolling. तो देखिए यहाँ पे मुझे क्या आ रहा है, Instagram post, Facebook post, stories, logos, flyers, posters, Instagram stories, YouTube thumbnail, phone wallpaper. तो आप लोग यहाँ पे ना आके ये सब भी बना सकते हो if you want to. Collage, photo collage, हमने लास्ट सेशन में देखा था कि हम कैसे फोटो कोलाज बना सकते हैं। टी शर्ट, कार्ड्स, इनविटेशंस, देखिए कितना कुछ ऑप्शंस यहाँ पे है। तो आज हम लोग बनाने वाले हैं कार्ड्स, क्योंकि ये कार्ड जो होगा ये ग्रीटिंग कार्ड होगा ना, तो इसलिए हम यहाँ पे कार्ड्स में आएंगे। कार्ड्स में आने के बाद हमें क्लिक करना है सी ऑल के ऑप्शन में। आप सभी को शायद दिख रहा होगा सी ऑल लिखा हुआ है कार्ड्स के राइट हैंड साइड में। Will click on see all. After I click on see all, a screen like this will open having various kinds of templates. ये जो आपको दिख रहा है अभी, ये सब रेडीमेड टेम्पलेट्स होते हैं। यहाँ पे हम किसी भी टेम्पलेट को यूज कर सकते हैं, इसको एडिट कर सकते हैं और अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। ओके, तो जो भी टेम्पलेट आपको पसंद है वो टेम्पलेट आप ले सकते हो। मैं अभी ले रही हूँ ये लेफ्ट हैंड साइड से जो मुझे सेकंड दिख रहा है, क्रिएट ब्लैंक के नीचे वाला, वो वाला टेम्पलेट। आप लोग ब्लैंक से भी स्टार्ट कर सकते हो, पर ब्लैंक से स्टार्ट करने से बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। ऑलरेडी बनाया हुआ जो टेम्पलेट्स है उसी को थोड़ा सा एडिट करके आप लोग पूरा एक अच्छा सा सुंदर सा एक ग्रीटिंग कार्ड बना सकते हो किसी को भी भेजने के लिए। मैंने इसमें क्लिक किया, क्लिक करते ही एक ऐसा स्क्रीन आ जाएगा which will give me the template ready. एक टेम्पलेट रेडी है जहाँ पे देखिए, अगर मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा रही हूँ, ये ऑलरेडी रेडी है। किसी एक बच्चे के 1 साल या 1 महीने के बर्थडे का जो कार्ड है वो बना हुआ है। इसमें मैं सब कुछ एडिट कर सकती हूँ। ये बच्चे का है, मैं ये किसी और का भी बना सकती हूँ, मैं किसी के 5 साल का, 10 साल का, या फिर कुछ भी बना सकती हूँ, whatever I want to make. किसी का 1 ईयर वर्किंग एनिवर्सरी का भी बना सकते हैं हम लोग।
कुछ भी आप बना सकते हो अकॉर्डिंग टू your wish. मान लीजिए आपके बच्चे का जॉब में एक साल की एनिवर्सरी कंप्लीट हुई है, आप उसको भी ऐसे ही कुछ ग्रीटिंग कार्ड्स बना के भेज सकते हो, then congratulations on completing 1 year of your work, ऐसे करके वर्किंग एनिवर्सरी वैसे भेज सकते हो। किसी का बर्थडे है उसमें भी भेज सकते हो एक कार्ड, तो किसी को एक वर्चुअली आप कार्ड ऐसे भेज सकते हो। फिर किसी का बर्थडे है तो आप ऐसे कार्ड बना के अपना ही स्टेटस डाल सकते हो। तो बहुत कुछ आप कर सकते हो, एडिटिंग के ऊपर है and very quickly you can make it. अभी मैं आपको बहुत स्लो स्लो दिखा रही हूँ, पर आप जब बनाओगे you will see you can make it very quickly. करना क्या है, ये जो फोटोज हैं, ये फोटोज अगर हमें नहीं चाहिए तो बस इस फोटो में आपको टैप करनी है। टैप करते ही आपको बहुत सारे ऑप्शंस नीचे आ जाएंगे। नीचे के टैप में, नीचे के लाइन में देखिए एक साथ इस टैब में कितने सारे ऑप्शंस हमें आ गए हैं। Replace, colour, effects, filter, adjust, और हमें सिलेक्ट करना है रिप्लेस का button. You have to click on replace. If you click on replace, ये मैं दिखा रही हूँ एंड्रॉइड यूजर्स के लिए, आईफोन यूजर्स का एक स्टेप डिफरेंट होता है। ओके, मैं वो भी आपको दिखा दूंगी कि आईफोन यूजर्स को कैसे करना है। एंड्रॉइड यूजर्स क्या करेंगे, रिप्लेस में क्लिक करना है। रिप्लेस में क्लिक करते ही आपको यहाँ पे आपका पूरा जो गैलरी है वो पूरा गैलरी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। आपको बस गैलरी से सिलेक्ट करना है जो भी फोटो आपको यहाँ पे डालना है उस बॉक्स में उस वक्त। तो मैंने क्या किया, ऑलरेडी मैंने 2-3 फोटोज डाउनलोड करके रखे हैं ताकि मैं उसको यूज कर पाऊँ। So use this baby photos. ये जो एक बेबी का फोटो है उसको मैंने टैप किया और अभी देखिए ये फोटो चेंज हो गया है। If I want कि ये फोटो मुझे थोड़ा सा, मैं इसको जगह चेंज कर दूं, तो आप ऐसे उसको ना क्लिक कर, आपको हाथ से उसको पकड़ना है आपके फिंगर से, and you can change the position according to your wish, howsoever you wish. And if you think that you don't want this, आपने ये फोटो डाला है बट आपने गलती से ये डाला है और you want to undo it, how to undo it, I will show you that as well. तो ये फोटो यहाँ पे आ गया है। अगर मुझे ये फोटो हटानी है यहाँ से तो मैं कैसे हटाऊंगी इसको? देखिए लेफ्ट हैंड साइड टॉप पे मेरा एक होम बना हुआ है और एक एरो है towards the left, arrow pointing towards the left, left hand side top. तो उस एरो पे अगर हम टैप करते हैं तो मेरा वो अभी जो मैंने किया है वो अंडू हो जाएगा। I am just tapping on this, देखिए ये चला गया, अंडू हो गया है ना। तो वैसे आप अंडू भी कर सकते हो if you have done something by mistake और if you want to remove something that you have already done. Undo हो गया। अभी जल्दी जल्दी हम इन तीनों बॉक्स में एक एक फोटो डाल लेते हैं ताकि हम इसको एडिट कर पाए। करना क्या है, फोटो डालने के लिए बॉक्स पे टैप करना है, जिस भी बॉक्स पे आपको फोटो डालना है बॉक्स में टैप करते ही नीचे रिप्लेस का बटन आएगा, रिप्लेस के बटन में जाना है और जो भी फोटो आपको गैलरी से चाहिए सीधा गैलरी में खुल जाता है, you don't have to go anywhere. इसी एप्लीकेशन में डायरेक्टली गैलरी पे खुल जाता है। जो भी फोटो मुझे चाहिए उस फोटो पे मुझे बस अपनी फिंगर लगानी है, टैप करना है और वो फोटो चेंज हो जाता है। ओके, ये फोटो चेंज हो गया है। मान लीजिए अभी मुझे ये फोटो थोड़ा सा ऐसे आपको देखना है कि ये कैसा दिख रहा है मुझे, मैं थोड़ा सा बड़ा करके देखती हूँ, तो आप ऐसे बड़ा करके भी इसको देख सकते हो कि इसका alignment, size, if you want to make any changes, तो वो चेंजेस के लिए आप इसको कर सकते हो। अगर जो फोटो यहाँ पे आई है उसको आप थोड़ा बड़ा करना चाहते हो तो बड़ा करने के लिए आपको क्या करना है, ये साइड से जो डॉट्स है वहां पे क्लिक करके आप ऐसे टैप कर सकते हो तो वो बड़ा हो जाएगा। अभी सेकंड फोटो की तरफ चलते हैं, सेम प्रोसेस आपको करनी है, replace, then you have to select the photo that you want to. Done, ये भी हो गया। अभी इसको भी थोड़ा सा मैं बड़ा कर देती हूँ अगले वाले बॉक्स के जैसे, और लास्ट वाले फोटो को भी मैं चेंज कर देती हूँ if I want to. तो चेंज कैसे करना है, सेम बॉक्स, ये आपको जो भी बॉक्स पे आपको जाना है, सुरेश जी आप देख लीजिए, I will show it once again as well. Okay, तो जो भी बॉक्स पे आपको फोटो चेंज करना है उसी बॉक्स पे आपको टैप करना है। नीचे जो लाइन में हमें ऑप्शंस दी गई है, रिप्लेस, कलर, इफेक्ट, आपको रिप्लेस में क्लिक करना है, रिप्लेस। और ये दिखा रही हूं मैं आईफोन यूजर्स के लिए। सेम क्या करना है, आपको बॉक्स में टैप करना है, रिप्लेस पे जाना है। रिप्लेस पे जाने के बाद आईफोन यूजर्स क्या करेंगे, वो लोग जाएंगे अपलोड्स पे, अपलोड्स पे टैप करेंगे, जो भी फोटो उनको चाहिए उस फोटो को उनको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा, अपलोड से सिलेक्ट करना होगा। अपलोड से सिलेक्ट करेंगे तो वो फोटो आ जाएगा। ओके, तो ये आ गई है हमारी फोटो। अगर आप चाहो तो इस फोटो को थोड़ा सा बड़ा कर सकते हो, जगह आपको जैसे मैंने आपको दिखाया वैसे आप उसको मूव कर सकते हो। तो फोटो मैंने थोड़ा सा इस फोटो को भी थोड़ा सा बड़ा कर दिया है, फोटो के साइज को। ओके, तो फोटो के साइज को हम अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ हर एक फोटो में जब मैंने टैप किया तो उस हमने साथ से देखा कि नीचे कितने सारे ऑप्शंस आ गए हैं, replace, colour, effect, filter, adjust, crop, flip, animate, transparency, layer, position, nudge, information, comment, बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं। देखिए यहाँ पे, तो आप लोग ना कलर में जाओगे तो आप इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग इफेक्ट्स में जाओगे तो इफेक्ट्स में आप अगर क्लिक करते हो तो फोटो का जो इफेक्ट है वो आप थोड़ा सा चेंज कर सकते हो। फिल्टर में जाओगे तो बहुत सारे फिल्टर्स रेडीमेड होते हैं, वो सारे फिल्टर्स आप लोग यूज कर सकते हो। जैसे इस फोटो में अगर मैंने ऐसा एक फिल्टर लगा दिया, समर का फिल्टर, बहुत सारे अलग अलग फिल्टर्स आप यूज कर सकते हो। एडजस्ट में जाओगे तो ब्राइटनेस, यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट, ये सब आप लोग चेंज कर सकते हो, क्योंकि कभी होता है ना कि हमारा फोटो जो है वो इतना ब्राइट लोकेशन में नहीं क्लिक किया गया है, या फिर आप चाहते हो कि और थोड़ा सा ब्राइट हो जाए फोटो, तो आप वो सब भी कर सकते हो अपने विश के अकॉर्डिंग।
ये आपने एक बार ही कर लिया। इसको करने के बाद अगर आपको लगता है कि photo is all set, okay, photo is all set, उसके बाद if you want to change the, obviously you want to change the text which is written, क्योंकि ये तो पहले का टेम्पलेट था जिसमें लिखा था baby Olivia is 1, baby Olivia का 1 साल का बर्थडे था जो पहले हमारे टेम्पलेट में था, तो हमारे बच्चे का नाम जो भी है वो तो ओलिविया तो है नहीं, तो obviously you want to change that. उसको चेंज कैसे करना है, आपको जो भी टेक्स्ट ऑलरेडी लिखा गया है यहाँ पे, you just have to click on this text, या you just have to click on the text. Text में हमने क्लिक किया, अभी हमको उसको एडिट करना है क्योंकि ये हमारे चॉइस का नहीं है, हम जो चाहते हैं वो नहीं है यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, बस हमें ऐसे टैप करना है। टैप करते ही हमारे पास पूरा हमारा कीपैड खुल जाएगा नीचे। तो हमें टैप करते ही हमारा कीपैड खुल जाएगा। कीपैड में जो भी आपको लिखने का मन है आप लिख सकते हो। मान लीजिए हैप्पी बेबीज, मैंने हैप्पी क्योंकि 2-3 बच्चों का लिखा है इसलिए हैप्पी बेबीज। ये 1 अगर आप चाहते हो इसके जगह पे आप और कुछ लिखो तो आप वो भी लिख सकते हो। If you want to write, इसको कैसे लिखना है हमें, बस इसमें ऐसे ही टैप करना है। टैप करते ही हमारे पास, just give me a minute, cancel. अगर कुछ भी ऐसे खुलता है ना कि आप जिसके साथ you don't want कि ये रहे यहाँ पे या फिर फटाक से आ जाता है, तो जस्ट रीड it कि क्या बॉक्स में लिखा हुआ है, उसके बाद टेक the action. अगर कहीं जैसे अभी मेरे पास एक बॉक्स आ गई थी डन और कैंसिल, तो मैंने कैंसिल कर दिया because done तो नहीं हुआ है अभी तक मेरा पिक्चर क्रिएशन, राइट। तो वैसे ही if you want to remove something, जैसे ये 1 आया है, अभी 1 मुझे यहाँ पे नहीं चाहिए, तो मुझे क्या करना है, मैंने इसमें टैप किया और देखिए यहाँ पे एक डस्टबिन का फोटो, एक आइकॉन आ गया है, right. So that is for deletion. ये डस्टबिन का जो आइकॉन आ गया है that is for deletion. तो अगर मुझे ये 1 लिखा हुआ जो है इसको मुझे यहाँ से रिमूव करना है, डिलीट करना है, I just have to tap on this dustbin and वो चला गया। अगर मैं चाहती हूँ कि no no if I want it back, तो क्या करना है, बस अंडू में क्लिक करना है। जो मेरे लेफ्ट हैंड साइड टॉप में है एक arrow going towards the left side, उसमें टैप करूंगी तो वो अंडू हो जाएगा। अभी देखिए इसको 1 को जब मैंने हटाया, I can see कि फोटो थोड़ी सी अलाइनमेंट में नहीं है। If I want तो मैं थोड़ा सा फोटो को अलाइनमेंट में ला दूंगी सारे फोटोज को, ताकि वो बेटर शो हो मेरे यहाँ पे। इसको जूम करके आप लोग आराम से देख सकते हो। देखिए हाँ, अभी सारे फोटोज एक साथ एक अलाइनमेंट में आ गए हैं। दो ये फोटोज एक ही बच्चे के नहीं है क्योंकि मैंने इसको ऑनलाइन डाउनलोड किया है, मेरे पास छोटे बच्चों के फोटोज नहीं थे। अगर आपके पास आपके किसी के भी छोटे बच्चों के फोटोज हैं, आप उसे ऐसे कुछ बना सकते हो and it will look very beautiful, very cute. फिर यहाँ पे अगर आप चाहते हो जो happy birthday to our little angels we love you यहाँ पे लिखा हुआ है। If you want to change it कि नानी लव्स you, दादी लव्स you और नाना लव्स you, या फिर happy birthday my little Ishan, और या फिर जो भी जिसका नाम है आप उसके नाम से उसको लिख सकते हो। Suppose I am just writing happy birthday our little angel, I don't know what are the names, just मैं इसको यहाँ पे ऐसे ही डाल रही हूँ, अंकित एंड अंकिता, ऐसे मैंने यहाँ पे डाला है we love you. तो यहाँ this is a totally written thing. अभी मैंने यहाँ पे बस ऐसे ही happy birthday our little angel Ankit and Ankita मैंने लिख दिया है। जो मैंने यहाँ पे लिखा है, मैं थोड़ा सा इसको छोटा करके आपको दिखा रही हूँ। If I want the font size to be bigger, अगर ये मुझे छोटा दिख रहा है यहाँ पे, अगर मैं चाहूँ कि फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो मुझे क्या करना है, बस देखिए यहाँ पे नीचे जो मेरे पूरे लाइन है, edit font, font styles, font size, I just have to click on the font size. Font size में क्लिक करने के बाद ना यहाँ पे एक लाइन आ गई है which is my scale. तो फॉन्ट साइज को मैं थोड़ा सा बड़ा कर दूंगी ताकि ये दिखे कि क्या क्या लिखा है ना। तो फॉन्ट साइज को थोड़ा सा मैंने, आप यहाँ पे ऐसे एडजस्ट कर सकते हो, जितना चाहो आप बड़ा कर छोटा कर सकते हो आपके विश के अकॉर्डिंग। मैंने फॉन्ट साइज को थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा कर दिया। सेम ऊपर वाले को भी थोड़ा सा मैं बड़ा कर देती हूँ ताकि वो दिखे कि क्या लिखा है, नहीं तो बहुत छोटा सा दिख रहा है यहाँ पे मुझे, तो मैंने उसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया। अभी ये ना एकदम बच्चों के सिर के ऊपर आ रहा है तो थोड़ा सा ऊपर उसको आप ऐसे अलाइनमेंट कर सकते हो, what ever you want, बस आपको उसमें टैप करना है, आप उसको आराम से मूव कर सकते हो। और जब भी आप किसी भी <clears throat> font को, टेक्स्ट को टैप करते हो तो साथ ही साथ नीचे के यहाँ पे सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं, तो आप उसी के अकॉर्डिंग उसको यूज कर सकते हो। बैकग्राउंड का कलर, मान लीजिए ये बैकग्राउंड का जो कलर है, if you want to change that also, if you think कि ये बैकग्राउंड का कलर भी मुझे चेंज करना है, बस क्या करना है आपको यहाँ पे रिप्लेस कलर, एनिमेशन ये सब है ना, उसमें से आप यहाँ पे कलर में चेंज क्लिक करोगे तो आपको बैकग्राउंड का कलर जो है वो चेंज करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। देखिए कितने सारे कलर्स यहाँ पे मेरे पास अवेलेबल आ गए हैं, पिंक, रेड, ब्लू, ग्रीन, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मेरे पास आ गए हैं। तो उन ऑप्शंस में से मैं कोई भी कलर ले सकती हूँ। येलो आ गया तो येलो तो काफी ब्राइट लग रहा है अभी बेबीज के लिए ना, वो भी हम लोग ले सकते हैं ऐसे। या फिर ऐसा भी कलर है जहाँ पे the colour is having a changing effect, ऐसे दो तीन कलर्स का चेंजिंग इफेक्ट आ रहा है, ऑम्ब्रे इफेक्ट आ रहा है, वो भी हम ले सकते हैं। It is looking very cute, ये कलर मुझे बहुत पसंद आ रहा है, so I keep this colour.
ये कलर हमने ऑम्ब्रे इफेक्ट वाला कलर रख लिया है, फोटो स्क्रीन बेबी का रख लिया। If you feel that it is fine, you are satisfied with this one, आपको अभी क्या करना है, नेक्स्ट सबसे बड़ा ऑप्शन है कि हमें इसको बना लिया सब कुछ, पर अगर सेव नहीं किया तो ये रहेगा नहीं, तो अब हम इसको किसी को भेज नहीं पाएंगे। सारा कुछ बना लिया, टेम्पलेट ले लिया, फोटो डाल लिया, सब कुछ लिख लिया, अभी सेव करने का सबसे ये बड़ा स्टेप है that you have to save the photo, save the thing that you have created, जो भी आपने बनाया है। सेव करने के लिए आपको क्या करना है, राइट हैंड साइड टॉप पे, राइट हैंड साइड टॉप पे देखिए there is 3 dots, उसके बाद हमें दिख रहा है स्क्वायर स्क्वायर के हमें कुछ पिक्चर्स आइकॉन्स दिख रहे हैं। वो आइकॉन के बाद you can see arrow that is pointing towards down and another arrow that is pointing towards the top. Okay, तो हमें कौन सा लेना है, सेव वाला जो आइकॉन है that is the arrow pointing towards down. आप उसको लिख लीजिए if you are taking a pen and paper with you all, arrow pointing towards down, ये वाला मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए मैं आपको ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, which is it, this one, the arrow pointing towards down, ये वाला जो है ना, ये आपको लेना है, एरो पॉइंटिंग टुवर्ड्स डाउन। इसमें जब आप टैप करोगे तो this is for saving. Okay, तो आप लोग को अगर सेव करना है तो आपको इस एरो में टैप करना पड़ेगा, तभी वो सेव होगा जो राइट हैंड साइड टॉप पे है एरो पॉइंटिंग टुवर्ड्स डाउन। इसको जब हम अभी हम इसको क्लिक करके देखते हैं, अभी हम इसको क्लिक करके देखते हैं, मैंने इसमें टैप किया, देखिए सेव एज इमेज आ गया। अभी ये वेव्स होते होते हमारे पिक्चर को पूरा वेव कवर कर लेगा। वंस it is covered, हमने जो अभी बनाया है हमारे कार्ड को, वो कार्ड कवर हो जाएगा वेव से एंड it is saved, वो सेव हो जाएगा। सेव कहाँ पे होगा, ये सेव होगा आपके गैलरी में। सेव करने के बाद डायरेक्टली हमें यहाँ पे ऑप्शंस आ जाते हैं शेयर के। हम यहाँ से डायरेक्टली किसी को अगर चाहें, जल्दबाजी में अगर हम हैं कि फोटो बना के तुरंत हमें किसी को शेयर करना है, मान लीजिए आप किसी के बर्थडे के लिए बना रहे हो और उसका नंबर व्हाट्सएप पे है, तो आप तुरंत उसको व्हाट्सएप पे भेज सकते हो। वैसे भी आप कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो बाद में भी आराम से भेज सकते हो। इसको आप कैंसिल में क्लिक कर दोगे तो ये ऑप्शन चला जाएगा, शेयर वाला ऑप्शन। तो अगर हम इसको तुरंत शेयर करना चाहते हैं, मान लीजिए अभी आप इसके बाद सेशन के बाद अगर आप लोग बनाते हो कुछ और आप लोग वो मुझे शेयर करना चाहते हो या फिर हमारे किसी टीम मेंबर को शेयर करना चाहते हो what you have made it, तो आपको कैसे शेयर करना है, आपको व्हाट्सएप का ऑप्शन जो यहाँ पे दिख रहा है, बस व्हाट्सएप के ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जिसको भी आप भेजना चाहते हो उसका यहाँ पे तो आपको दिख जाएगा। व्हाट्सएप पे तो सेंड टू सबका नाम आ जाएगा, जितने भी लोग यहाँ पे हैं, है ना, तो सबके नाम आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अगर यहाँ पे लिस्ट पे आपको नहीं दिख रहा है तो बस सर्च कर लीजिए उनका नाम, जो magnifying glass right hand side top पे है वहां पे सर्च कर लीजिए। नहीं तो आपको <laughs> जिसका नाम दिख रहा है यहाँ पे, जिसको आप सेंड करना चाहते हो वो यहाँ पे है मान लीजिए, तो क्या करना है, बस उसको टैप करके भेज दीजिए। अगर नहीं है तो क्या करना है, राइट हैंड साइड पे जाइए, राइट हैंड साइड में जाके उसका नाम लिखिए। जैसे अगर मैं सपोज अभी योगिनी जी को भेजना चाहती हूँ तो योगिनी मैंने सर्च किया, योगिनी का नाम आ गया, योगिनी के फोन नंबर्स, बस मुझे ऐसे टैप करना है, ग्रीन कलर का जो अभी एक एरो आ गया है राइट हैंड साइड में, वहां पे टैप करना है और मेरा फोटो योगिनी को चला जाएगा। देखिए योगिनी को चला गया। वैसे आप लोग भेज सकते हो जो भी आप जिसको भी भेजना चाहते हो, ठीक है। तो किसी को भी आप लोग ऐसे भेज सकते हो। और यहाँ से अगर आपको भेजना है तो ये आपको डायरेक्ट आपको भेजने का एक ऑप्शन आ जाता है। इसके अलावा अगर आप चाहो तो गैलरी से भी भेज सकते हो। सारा कुछ यहाँ से आप जो भी सेव करते हो वो आपकी गैलरी में चला जाता है, गैलरी से भी आप भेज सकते हो। I think किसी ने ऑलरेडी मुझे भेज दिया है कुछ, किसी मेंबर ने बना के। लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था कि जब हम लोग ऐसे सेशंस कर रहे थे, साथ ही साथ मेंबर्स ने बना के मुझे इतने सारे कोलाजेस भेज दिए। I was so happy to show those collages by the end of the session. But ऐसा कुछ भी जल्दबाजी मत कीजिएगा, आराम से देख लीजिएगा। If you want you can try along, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लोग एक साथ ट्राई कर सकते हो। अभी अगर किसी के कोई भी क्वेश्चंस है, क्वेरीज है, तो आप लोग हैंड रेज कर सकते हो। हम लोग बात करके उन क्वेश्चंस को यहीं पे मैं स्क्रीन पे आपको दिखा दूंगी कि कैसे हम उसको सॉल्व कर सकते हैं या फिर क्या उसके टैक्टिक्स हैं करने के लिए। उसके बाद हम और एक बनाएंगे। मैंने बहुत प्यारे प्यारे से कुछ डॉगीज के फोटोज डाउनलोड करके रखे हैं, उसके ऊपर हम नेक्स्ट बनाने वाले हैं हमारा card. I can see already 3 hands are raised. हम सबसे पहले चलेंगे दिव्या जी के पास। हाँ जी दिव्या जी,
हाय देव चिन्मय, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो?
बढ़िया। आप जयपुर आए थे क्या?
नो।
आए, मेरे को ऐसा लगा शायद I saw you in Jaipur.
<laughs> Okay, मेरे जैसे कोई होंगे शायद।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही थे। अरे ये कोलाज का जो है ना, मेरे को अभी समझ में तो आया नहीं, क्योंकि मैं I join late little bit.
<laughs>
तो अभी अगर थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर दोगे इन शॉर्ट में तो मेरे को प्लीज कर दो, तो मैं देख लूंगी।
हाँ, मैं और एक बार एंडिंग में, और हमने अभी एक बनाया ना, और एक बनाने वाले।
हम्म।
ये अभी कोलाज नहीं है, ये ग्रीटिंग कार्ड है। तो ग्रीटिंग कार्ड जैसे हम लोग भेजते हैं ना, happy new year, happy birthday, या फिर हैप्पी होली, अभी तो क्या क्या फेस्टिवल्स आने वाले हैं ना, तो वैसे करके मतलब किसी के फोटोज के साथ हम लोग ऐसे ग्रीटिंग कार्ड्स बना सकते हैं।
ओके। हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ,
जैसे अभी ये मैंने बनाया happy birthday to our little angels, ये किसी का बर्थडे बनाया, तो वैसे ही करके आप लोग किसी भी ग्रीटिंग कार्ड को बना सकते हो, हैप्पी न्यू ईयर का बना सकते हो अपना फैमिली फोटो डाल के, तो वो सब।
ओके ओके ओके
एप्लीकेशन का नाम मैं फिर से और एक बार दिखा दूंगी, तो आप उसको लिख लीजिएगा if you want to. Pen paper ले लीजिए तो आपके लिए ज्यादा आसान हो जाएगा।
sure.
हाँ जी,
हाँ, आप बता दीजिए मेरे को। हाँ जी बिल्कुल।
ओके या ओके दिव्या जी। नेक्स्ट हम चलते हैं चेलना जी के तरफ। हाँ जी चेलना जी बताइए।
हाँ, गुड इवनिंग।
Good evening.
अभी मुझे एक गुड लक का कार्ड बनाना है, तो उसमें बोल्ड लेटर्स में गुड लक और बाद में नेम है, तो सिर्फ मुझे नेम चेंज करना है तो कैसे करते हैं?
सेम अगर मान लीजिए,
इसके ऊपर क्लिक करते तो सब आ जाता है, गुड लक और जो नेम है वो नेम सब मुझे चेंज करना पड़ेगा।
हाँ अगर इनकेस ऐसा आपने सिलेक्ट किया टेम्पलेट जिसमें नेम और गुड लक ऐसे एक ही बॉक्स के अंदर है, तो फिर तो आप क्या कर सकते हो, मान लीजिए ना कि ये मेरा जो हैप्पी बर्थडे लिटिल एंजल्स जो लिखा हुआ है, ये आपको नहीं चेंज करना है, खाली आपको ये we love you change करना है।
हाँ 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 हाँ।
तो बस ऐसे टैप कीजिए, अभी तो पूरा चेंज पूरा बॉक्स के अंदर लिखा हुआ है, बस इसको we love you और लव you वाला चेंज कीजिए, वो रह जाएगा फिर।
ओके। अच्छा अच्छा, ओके ओके, तो वो नेम अकेला भी डिलीट हो जाएगा।
हाँ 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 हो जाएगा। फिर एंटर डाल के आप और कुछ चाहो तो वो भी लिख सकते हो, जैसे यहाँ पे मैं, है ना, हाँ, और बहुत सारे कुछ आप यूज कर सकते हो चेलना जी, यहाँ पे एक्सप्लोर करते जाइए, मुझे बना के दिखाइए आप लोग क्या बना रहे हो।
ओके ओके ओके, हाँ हाँ, वो तो बराबर है। Okay okay, thank you thank you. हाँ हाँ,
okay हाँ जी, अभी हम नेक्स्ट चलते हैं दीपा मित्तल जी के पास।
okay okay okay.
हेलो दीपा जी बताइए।
हेलो।
हाँ जी।
एक्चुअली मैंने इसको इंस्टॉल किया था कैनवा को, तो फर्स्ट उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे थे कैनवा पे, तो मैंने शायद वीडियो वाला डाउनलोड किया है, इंस्टॉल किया है, तो उसमें आ रहा है continue to sign up for free, continue with Google, continue with Facebook और कंटिन्यू अनदर वे।
हम्म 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 हम्म।
इसमें कौन सा ऑप्शन लेना पड़ेगा अपने को?
देखिए ये सभी जो एप्लीकेशन है उसमें ऐसा नहीं है कि वीडियो का अलग है या फिर इसका अलग है, फोटो का अलग है, ठीक है, तो वो एक ही होता है। और जब भी आप इसको इंस्टॉल करोगे ना, आपके फोन में डाउनलोड करोगे, तो वो ऑप्शन आपको आएगा ही कि continue to sign up for free, ठीक है। तो वहां पे अगर आपके पास गूगल का अकाउंट है, मतलब जीमेल का अकाउंट है, तो आप गूगल सिलेक्ट करोगे। अगर आपके पास, आपको चाहते हो कि आप फेसबुक के अकाउंट से, आपके पास अगर फेसबुक है और आप चाहते हो कि आप जीमेल को यूज ना करो, फेसबुक को यूज करो अकाउंट को लॉगिन करने के लिए, तो आप फेसबुक का यूज करोगे। जो भी आपको पसंद है आप उससे लॉगिन कर सकते हो। जैसे मैंने अभी यहाँ पे गूगल से लॉगिन करके रखा है मेरा, तो ये आपके ऊपर है, आप जिससे भी चाहो उससे लॉगिन कर सकते हो,
ओके,
ठीक है।
ठीक है। अभी एक्चुअली मैं ये।
हाँ दीपा जी,
अच्छा, एक एक्चुअली में चिन्मय देखो आपसे अलग आ रही है मेरी स्क्रीन।
हाँ अभी आपको अलग आएगी क्योंकि अभी तक आपने लॉगिन नहीं किया है ना, इसीलिए आपको लॉगिन करने के लिए तो आपको पहले वो continue with Google, continue with Facebook जो भी आ रहा है।
वो मैंने कर लिया, लेकिन मैंने उसको किया कंटिन्यू विथ गूगल किया मैंने उसको, और उसके बाद ये डिफरेंट मेरी डिफरेंट स्क्रीन आ रही है, इस तरह की आ रही है।
ऐसी आ रही है।
इस पे आ रहा है personal, student, small business, non profit और charity. What will you be using Canva for?
Personal, personal, personal.
Personal. अच्छा, ओके,
उसी के अकॉर्डिंग आपकी मतलब आपको जो दिखेगा ना स्क्रीन,
ओ अच्छा, या प्ले विथ, अच्छा अच्छा, हाँ अब आपके जैसा आ रही है स्क्रीन मेरी भी।
है ना। हाँ, तो अभी बस जैसे मैंने आपको दिखाया, आप पूरा इसको एक्सप्लोर कीजिए, जो भी आप बनाना चाहो वैसे आप बना सकते हो।
ठीक है,
अगर इंस्टाग्राम यूज करते हो तो उसमें भी स्टोरीज बना सकते हो अपने लिए। आप लोग यहाँ पे फ्लायर्स बना सकते हो, फोटो एडिट कर सकते हो, फेसबुक पोस्ट बना सकते हो, इंस्टाग्राम पोस्ट बना सकते हो। बस एक्सप्लोर करते जाइए, एंजॉय कीजिए। <laughs>
अच्छा, thank you Chinmay.
Okay Deepa ji, take care. Next हम चलते हैं दुरु जी के पास। हाँ जी दुरु जी बताइए।
हाँ जी Chinmay ji, how are you?
I am good, how are you?
हाँ, I am fine. हाँ, मैं ये कह रही थी, मुझे थोड़ा तो मैं भी करके देख रही थी कैनवा की, मैंने अभी वो किया है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर रही थी, तो उसमें वो स्क्रीन आ रही है। उसके बाद में मुझे फेसबुक से करना है लॉगिन।
कीजिए, फेसबुक का आईडी डाल लीजिए अपना।
अच्छा, उसके बाद फिर आपने जो जैसे जैसे बताया उसको करते जाना है, कार्ड्स में जाके क्लिक करना है, फिर सी ऑल में जाके। उसके बाद एक जगह मुझे ना समझ नहीं आया, जो सेव में आपने लास्ट में बताया वो नहीं आया मुझे। मैं देख रही थी राइट साइड में आपने कहा, लेफ्ट साइड में कहा आपने, वो कुछ आइकॉन दिखा ही नहीं मुझे।
नहीं, ये देखिए, फिर से मेरा स्क्रीन देखिए आप, आपको दिख रहा है मेरा स्क्रीन अभी?
नहीं, अभी नहीं दिख रहा, अभी मैं देख रही हूँ जरा, चल है अभी।
आप आ जाइए, फिर से मीटिंग में आ जाइए।
Okay okay.
आ गए?
हाँ, एक मिनट, आ रही हूँ, एक मिनट जरा सा।
ऊपर से स्क्रॉल कीजिए, जूम मीटिंग दिखा रहा होगा, जूम मीटिंग ऐसा है ना?
ओ, हाँ हाँ, आ गया आ गया आ गया आ गया।
आ गया? अभी देखिए राइट हैंड साइड टॉप पे हमें क्या दिख रहा है?
हाँ हाँ।
राइट हैंड साइड टॉप पे मेरे स्क्रीन पे आप,
हाँ, दिख रहा है, एक एरो बने हुए हैं इसमें, एक डाउन साइड एक ऊपर का साइड है।
हाँ, हमें लेना है डाउन वाला, ठीक है?
अच्छा, डाउन वाले से सेव हो जाएगा।
हाँ, डाउन वाले में क्लिक करना है तो सेव हो जाएगा।
Okay okay, thank you.
हाँ जी, या ट्राई कीजिए, दिक्कत आती है तो मुझे बता सकते हो आप लोग, आप सबके पास तो मेरा नंबर है।
हाँ हाँ। ओके, ठीक है, thank you.
<laughs> हाँ जी, Okay. Next हम चलते हैं नीरज जी के पास। जी नीरज जी बताइए।
Chinmoy ji, good evening.
Good evening.
You're from Assam, huh?
Yes.
Because I am also a product of Gauhati University. I have studied in Assam.
Oh, that's nice. Yeah.
अच्छा, मेरा क्वेश्चन बेसिकली क्या था, जब मैं आपका स्पेसिमेन देख रहा था जो आपने ग्रीटिंग बनाया था, sharing in WhatsApp to some of your own staff, तो के साथ साथ there was a caption, नीचे एक लाइन आ रही थी Canva के बारे में, एड के बारे में। क्या हर शेयरिंग में अपीयर होगी क्या?
उसको आप एडिट, तभी मैंने ना डायरेक्ट शेयर कर लिया, उसको आप एडिट कर सकते हो। शेयर करते समय ना ऐड कैप्शन आ जाएगा, तो उसको आप चेंज कर सकते हो आपके हिसाब से।
वो कैसे?
या फिर आप क्या कर सकते हो डायरेक्टली, ये क्योंकि हमारे गैलरी में सेव हो गया है, तो मैं किसी के पास, जैसे फिर से मैं खोलती हूँ व्हाट्सएप अपना, डायरेक्ट व्हाट्सएप से किसी को भेजना चाहती हूँ, ऑलरेडी मेंबर्स ने बना के भेज दिया है मुझे, I can see. अगर मैं ऐसे जाती हूँ योगिनी का,
हाँ, जैसे ये दिखाया इसमें देखिए लिखा हुआ है take a look at the Canva करके लिखा है,
ठीक है, look at my Canva design, मैंने जो बनाया है मतलब वो दिखाने के लिए
तो हम रिमूव कर सकते हैं क्या?
उसको हम रिमूव कर सकते हैं, यस। नहीं तो आप डायरेक्टली ऐसे गैलरी में इंस्टा व्हाट्सएप खोल लीजिए, फिर व्हाट्सएप में जाके अटैच करके उसको आप भेज सकते हो।
वही मैं उसको रिमूव कर सकते हैं, यही मैं जानना चाह रहा हूँ।
हाँ, ये ऐसे भी भेज सकते हो, जो अभी मैंने आपको करके दिखाया ना कि आपका व्हाट्सएप खोल के यहाँ से आप अटैचमेंट में भेज सकते हो कुछ भी।
नहीं, बट जैसे आपने ऊपर वाले दो देखे हैं उसमें तो नीचे वो लाइन आ रही है take a look at my Canva design और वो साइट आ रही है।
हाँ, तो आप ऐसे अगर भेजोगे, यहाँ से भेजोगे तो क्या हो रहा है ना कि वो आप किसी को शेयर कर रहे हो वाया the Canva, तो वो वहां पे आता है। तो अगर आप नहीं चाहिए तो आप डायरेक्टली व्हाट्सएप में जाके यहाँ से अटैचमेंट में यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपको फोटो चाहिए।
अच्छा, ओके, व्हाट्सएप पे भेजे तो नहीं जाएगा वो।
व्हाट्सएप से भेजोगे तो नहीं जाएगा, ठीक है।
तो ठीक है, समझ गया।
ओके, अभी मैं दिखाती हूँ मेंबर्स, आप लोगों ने जो जो बना के मुझे भेजा है सबको <laughs> लास्ट में हम दिखाएंगे, जैसे हमने लास्ट सेशन में किया था। नेक्स्ट हम चलते हैं मीना जी की तरफ। जी Meena ji,
Hello Chinmoy, thank you for teaching us.
hello.
अच्छा, मैं एक तो मैंने आपको भेजा उसमें, और दूसरा ना मैं अभी ये वाला दिख रहा है आपको, मैं ये बना रही थी thank you card ये, लेकिन ये इसमें कहीं एडिट नहीं हो रहा। अगर मेरे को बीच में नाम लिखना हो तो वो अभी तो आ गया। अच्छा, thank you for being a great great teacher, ऐसे ऐसे thank you, और इसके बीच में मेरे को ऐड करना हो तो कैसे होगा? वो नहीं, अगर इसको मैंने क्लिक करा तो नीचे कैंसिल क्रॉप और डन आ रहा है।
ओके, क्या आप मुझे तो अभी आपने भेजा है क्या मुझे वो?
तो एक तो मैंने बना लिया, वो तो ठीक था, एक और मैं बना रही थी, तो इसमें जो लिखा हुआ है thank you for being a great teacher, ये कार्ड है, तो इसको मैं इसके बीच में जैसे नाम लिखना चाह रही हूँ thank you, तो वो नहीं आ रहा, वो कीबोर्ड तो आ,
तो वो देखिए, हाँ वो आपको क्या करना है, मेरा स्क्रीन आप ऐसे अभी देख रहे हो ना, आपको दिख रहा है मेरा स्क्रीन?
हाँ हाँ दिख रहा है,
हाँ, तो देखिए यहाँ पे ये नीचे लेफ्ट हैंड साइड में एक ना सर्कल है जिसमें एक प्लस बनी हुई है, है ना? तो इस प्लस में अगर आप टैप करते हो तो हमारे पास आ जाती है नीचे ये सारे options, design element, gallery, update, text.
हाँ
Text में आपको जाना है, टेक्स्ट में जाने से आपको टेक्स्ट बॉक्स मिल जाते हैं बहुत सारे, तो उसमें से आप टेक्स्ट बॉक्स ना add a heading, add a sub heading ऐसे आप सिलेक्ट कर सकते हो। सपोज मान लीजिए मैंने एड अ सब हेडिंग वाला सिलेक्ट किया, वहां पे ये बॉक्स आ गया मेरे पास। इसको मैं जहां भी चाहूँ उसको ड्रैग कर सकती हूँ। ड्रैग करके टैप करूंगी ना तो यहाँ पे मैं कुछ भी लिख सकती हूँ, जैसे ABCD ऐसे करके ना आप लोग यहाँ पे कुछ भी ऐसे लिख के, फिर इसमें भी आप सेम आराम से इसका कलर चेंज कर सकते हो, फॉन्ट साइज, टेक्स्ट स्टाइल सब कुछ यहाँ पे चेंज करके इसको भी यहाँ पे लगा सकते हो जहां भी आप चाहो।
Okay okay
जैसे यहाँ पे मैंने लगा लिया हैप्पी बेबीज के नीचे, वैसे आप कर सकते हो।
okay, thank you.
Okay, take care. अभी हम चलते हैं पुष्पा जी के पास। यस पुष्पा जी।
हमने आपको एक कार्ड भेजा बना के, आप देखिए उसमें फोटो कैसे घुमाएंगे उसको।
मैं दिखा सकती हूँ सबको पुष्पा जी?
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ओके, उसको फोटो कैसे घुमाना है ये अभी मेरा स्क्रीन आप देखिए।
हाँ जैसे, हाँ
अभी मेरा स्क्रीन दिख रहा है आपको?
हाँ
ओके, तो मैंने ना ये फोटो में टैप किया, ये पहली वाली बच्ची के फोटो में, ठीक है।
हाँ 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 हाँ
तो देखिए क्या आ गया है ना मेरे पास, फोटो के तो चार कोने में मेरे डॉट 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 तो एक आ गया है, उसी के नीचे देखिए ना एक सर्कल आ गया है जिसमें दो एरो है जो घूम रहे हैं, है ना।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। हाँ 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 हाँ।
एक सर्कल जिसमें एरो है वो घूम रहा है, तो उसको जस्ट क्लिक करूंगी मैं तो वो घूम जाएगा फोटो।
अच्छा ठीक है, अभी फिर ट्राई कर।
ठीक है? वो अगर वो नहीं हो रहा है तो क्या करना है, नीचे ये देखिए रिप्लेस कलर ये सब है ना ऑप्शन, इफेक्ट्स, फिल्टर, तो यहाँ पे फ्लिप भी है एक ऑप्शन, फ्लिप नीचे वाले लाइन में।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ
हाँ, तो फ्लिप वाले में जब मैं जाऊंगी ना तो फ्लिप हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, तो मैं अगर हॉरिजॉन्टल करती हूँ तो ऐसे तेरा राइट टू लेफ्ट घूमेगा, और वर्टिकल करूंगी तो ऊपर से नीचे ऐसे घूमेगा।
हाँ।
अगर फोटो को ऐसे आप लोग घुमा सकते हो।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और अगर आप फोटो का जगह ही बदल देना चाहते हो, अभी तो बच्ची उल्टी हो गई है उसको सीधा कर लेते हैं पहले।
हम्म।
हाँ, अगर आप फोटो का जगह <laughs> उल्टी हो गई बच्ची, अगर अभी जगह ही हम लोग चेंज करना चाहते हैं तो अच्छी हो गई है, बस ऐसे फोटो को पकड़ना है और आप ऐसे उसको मूव कर सकते हो जिस भी जगह पे आपको लेके जाना है।
<laughs> अब सीधी हो गई। हाँ हाँ। आ okay okay okay, done done done.
ठीक है, हाँ जी, Okay.
आप दिखा सकते हैं <laughs> कार्ड।
हाँ, मैं आप सभी को दिखाती हूँ, ऑलरेडी मुझे बहुत सारे आ गए हैं मैसेजेस पे, सबका एक साथ दिखाती हूँ। <laughs> Okay, thank you Deepa ji.
<laughs>
Deepa ji का I think कोई क्वेश्चन है? यस दीपा जी, कोई क्वेश्चन है?
Yes yes yes. क्या हुआ, मैंने अभी Khyaal पे भेजा thank you card, पर उसके नीचे लिखा हुआ है, मैंने आपके thank you चिन्मय पहले ऑर्डिनरी भेजा thank you, उसके बाद मैंने thank you चिन्मय लिखा, और पर उसके नीचे आ रहा है या this is take a look at my canvadesign.
तो
कैसे रिमूव करेंगे हम?
हाँ, ये अभी जब आप ऐसे शेयर करते हो ना तो take a look at your canvadesign, ये और मेंबर्स ने भी मुझे पूछा है कि इसको कैसे रिमूव करना है। बेसिकली जब आप इसको सेंड करते हो फ्रॉम कैनवा डायरेक्टली तो ये ना रिटर्न आता है उसके साथ ही, ठीक है। तो जब आप कैनवा से डायरेक्टली सेंड करते हो तो ये आता है, because कुछ ब्लैंक नहीं जाता है आपका मैसेज, कुछ तो उसके साथ रिटर्न आता है। तो अगर आप चाहते हो कि तो you have two things. अभी देखिए शेयर जब मैंने किया, और कोई मुझे पूछ रहे थे नीरज जी, जब मैंने शेयर किया, अभी मैंने जस्ट क्विकली आपको मैं लेके गई शेयर करने के ऑप्शन तक। देखिए यहाँ पे ना ये बॉक्स आ गया है कैप्शन का, और कैप्शन के बॉक्स में take a look at my canvadesign लिखा हुआ है। आपको बस इसको ना, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, आप यहाँ पे ऐसे उसको बैक स्पेस करके उसको पूरा हटा भी सकते हो, या फिर आप कुछ भी लिख सकते हो। लाइक हाय, मैं योगिनी को भेज रही हूँ क्योंकि बार बार उसको शायद बहुत सारे मेरे मैसेजेस आ जाएंगे अभी। हाय योगिनी मैंने लिख लिया, और मेरे पास यहाँ पे ना दो फोटोज आ गया है, एक फोटो मैंने रिमूव कर लिया। तो देखिए हाँ, यहाँ पे मैं क्या करूंगी अभी, इसको बस आपको ऐसे बैक करना है, बैक स्पेस कर लेना है, और जो भी आपको लिखने का मन है, लाइक मैं लिख रही हूँ हाय योगी, तो मैंने इसको यहाँ पे हाय,
ओके, जिस समय हम सेंड करते हैं उसी समय।
जब आप सेंड करते हो उसी समय ऐसा एक बॉक्स आता है, तो उस बॉक्स में ना आप उसको बैक स्पेस करके कुछ भी यहाँ पे आप लिख सकते हो।
ओके,
अभी बस ऐसे सेंड किया तो सेंड किया, देखिए यहाँ पे नहीं आया ना वो वाला, पर पहले आया था, देखिए पहले आया था,
नहीं, हाँ इसमें सब आ रहा है, इस पहले वाले में आ रहा है।
पहले वाले में आया था, तो वो अभी नहीं आया। या फिर आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली व्हाट्सएप पे जाके वहां पे आप जैसे फोटोज को भेजते हो व्हाट्सएप में ना, अटैचमेंट में जाके गैलरी से, वैसे भी आप भेज सकते हो, ऐसे सेंड करने से वैसे भी भेज सकते हो आप, ठीक है।
Okay okay, thank you Chinmay, thank you.
Keep trying. Lovely, take care. Yes Veena Chopra ji बताइए।
हेलो।
हेलो वीना जी,
कैसे हो? Good evening.
मैं अच्छी हूँ, आप कैसे हो? How are you Veena ji? Veena ji आपकी आवाज मुझे नहीं आ रही है। वीना जी, वीना जी आपका शायद नेटवर्क थोड़ा सा फ्लक्चुएट कर रहा है, आपका आवाज मुझे नहीं आ रहा है। <laughs> पर आप ट्राई कीजिए, या फिर आप रिजॉइन करके एक बार ही देखिए, अगर आपकी आवाज आती है then will definitely have a word with you, या फिर आप मुझे मैसेज कर दीजिए अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन या फिर क्वेरीज हैं तो। अभी हम देखते हैं और एक बार फिर से कि कैसे हम इसको बना सकते हैं। बहुत सारे मेंबर्स के क्वेश्चंस I hope solve हो गए हैं, अगर किसी के नहीं हुए हैं सॉल्व, आप लोग लिख के रखिए, देखिए कैसे इसको बनाया है, नोट डाउन कर लीजिए कि आप कैसे ग्रीटिंग कार्ड्स बना सकते हो। Okay, will go back, will start from the scratch. हम पहले से स्टार्ट करेंगे। हमको क्या करना है, सबसे पहले तो आपके फोन में ये जो लिखा है ना कैनवा, CANVA, ये एप्लीकेशन आपके फोन में लिखना, आपको फोन में डाउनलोड करना है या आपके फोन में आपको इंस्टॉल करना है। प्ले स्टोर और app store, iPhone and Android users सभी लोग इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपको ऐप स्टोर में जाना है, ये CANVA Canva आपको सर्च करनी है और आपको ये इंस्टॉल करनी है। आपने एक बार इंस्टॉल कर लिया, लॉग इन कर लिया, वन टाइम लॉग इन है, उसके बाद you don't have to worry, बस ये एप्लीकेशन आपके फोन में रहना चाहिए। अनइंस्टॉल करोगे तो ऑफकोर्स फिर से आपको लॉग इन करना पड़ेगा। एक बार लॉग इन कर लिया, ऐसा एक स्क्रीन खुल जाएगा। स्क्रीन खुलने के बाद, क्योंकि अभी हम लोग बना रहे हैं ग्रीटिंग कार्ड्स, ग्रीटिंग कार्ड्स बनाने के लिए हमें क्या करना है, इस स्क्रीन को बस ऐसे स्क्रॉल कीजिए नीचे की तरफ। नीचे की तरफ जब आप स्क्रॉल करोगे तो you will see cards. Greeting cards तो कार्ड्स होते हैं, तो इसलिए हम लोग चलेंगे कार्ड्स में। कार्ड्स के बाद सी ऑल का ऑप्शन आता है, यहाँ पे देखिए। ऐसे पहले क्या करना है, ऐसे स्क्रॉल करना है नीचे के तरफ। स्क्रॉल करने के बाद सी ऑल का एक ऑप्शन आ रहा है जो कार्ड्स के राइट हैंड साइड में लिखा हुआ है। तो सी ऑल के बटन में हम लोग टैप करेंगे। यस, सी ऑल के बटन में टैप करते ही हमारे पास रेडीमेड टेम्पलेट्स बहुत सारे आ जाएंगे। उन रेडीमेड टेम्पलेट को हम लोग यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा इधर उधर हम इसको एडिट करके अपना ग्रीटिंग कार्ड हम लोग बना सकते हैं जो भी हम चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे रेडीमेड टेम्पलेट्स बहुत सारे, बहुत सुंदर सुंदर टेम्पलेट्स ऑलरेडी बना के रखा है। आप थोड़ा सा इसको एडिट करोगे and you can make your own card, जैसा भी आप चाहो। आपको बहुत सारे आइडियाज भी मिल जाएंगे कि कैसे मैं बना सकती हूँ, किसका फोटो मैं कहाँ पे यूज कर सकती हूँ, वैसे करके आप लोग बना सकते हो। अभी मैं कोई भी यहाँ से सिलेक्ट कर लूंगी और उसमें एडिट करके आपको दिखा दूंगी। मैं ये वाला ले रही हूँ क्योंकि यहाँ पे दो फोटोज डालने का ऑप्शन है। एक वन वाला सिंगल फोटो मैंने नहीं लिया क्योंकि बहुत सारे सिंगल फोटोज वाले थे, इसीलिए। देखिए हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे का एक ग्रीटिंग कार्ड अभी हम बनाने वाले हैं। हमने वो सिलेक्ट किया जो टेम्पलेट रेडी था। अभी यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा एडिट करेंगे और हमारा ग्रीटिंग कार्ड ब्यूटीफुली रेडी हो जाएगा किसी को भेजने के लिए। करना क्या है, क्योंकि मुझे ये फोटोज मेरे जिसको मैं बर्थडे भेजना चाहती हूँ उसका तो फोटो ये है नहीं, ये तो रेडीमेड यहाँ पे बना हुआ था टेम्पलेट, तो मुझे ये फोटोज चेंज करने का मन है। चेंज करने के लिए मुझे क्या करना है, जिस भी फोटो को मुझे चेंज करने का मन है बस मुझे उस फोटो में टैप करना है। फोटो में मैं जब टैप करती हूँ उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या क्या ऑप्शंस आ जाते हैं। Replace, colour, effect, filter, adjust, ऐसे नीचे वाले लाइन में बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं। रिप्लेस, कलर, इफेक्ट, बहुत सारे। फोटो को मुझे रिप्लेस करना है। क्या करना है, रिप्लेस करना है। मैं रिप्लेस में क्लिक करूंगी। रिप्लेस में मैंने क्लिक किया। रिप्लेस में क्लिक करने के बाद मेरे गैलरी में जितने भी फोटोज हैं सारे फोटोज यहाँ पे मुझे दिख जाएंगे। ठीक है, जो भी फोटो मुझे लेना है, यहाँ पे डालना है रिप्लेस करके, उस फोटो को मुझे सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे एक डॉगी के फोटोज को मैंने रेडी करके रखा है, which I am going to use it. तो मैं यहाँ पे इस फोटो को यूज कर रही हूँ। बस आपको वो फोटो में टैप करना है और वो फोटो आ जाएगा। Very simple. क्या करना है आपको, जो भी फोटो आपको चेंज करना है, यहाँ से हटानी है, जिसके जगह पे आपको दूसरी फोटो डालनी है, you just have to click on the photo. Photo में एक बार ही टैप करो अपने फिंगर से आप, उसके बाद नीचे वाले यहाँ पे लाइन में रिप्लेस लिखा गया है, रिप्लेस में टैप करो। रिप्लेस में टैप करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी फोटो आपकी गैलरी से आपको चाहिए उस फोटो में बस एक बार टैप कीजिए। एक बार टैप करते ही वो फोटो आ जाएगी। Suppose I want to take this photo, ले लिया। देखिए अगर मैं चाहती हूँ कि नहीं ये फोटो अच्छा नहीं लग रहा है, दूसरा एक फोटो लेती हूँ, तो इस फोटो को भी मैं रिप्लेस कर सकती हूँ। सेम, बस रिप्लेस में क्लिक करना है मुझे। रिप्लेस में क्लिक करते ही जो भी फोटो आपको चाहिए वो फोटो आप डाल सकते हो। जैसे ये वाला फोटो अभी मैंने डाल लिया। अभी ये फोटो भी कैसा लगा ना, फेस उसका कवर होते जा रहा है, तो मैं थोड़ा सा इसको अगर ऐसे एडजस्ट कर लूंगी, या फिर if I want, या थोड़ा सा फेस, क्योंकि फेस इसका छुप रहा है, तो आप इसको बड़ा छोटा करके एडजस्ट कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your wish. इसको मैंने थोड़ा सा एडजस्ट कर लिया है। एडजस्ट करते ही बहुत सारे यहाँ पे देखिए, एक फोटो में जब आप क्लिक करते हो तो बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जो भी आप चाहो आप कर सकते हो। ओके, तो फोटो हमने डाल लिया, जो भी हमें फोटो पसंद है। If you are satisfied with the photo then it is good. If you want to do anything with the photo, आप अगर फोटो में थोड़ा कलर चेंज करना चाहते हो, इफेक्ट चेंज करना चाहते हो, तो आप वहां पे, यहाँ पे देखिए नीचे सारे ऑप्शंस आपके पास है। हर एक अभी जरा ज्यादातर हमें ये सब जरूरत नहीं होगा कि हम जो फोटो यूज कर रहे हैं हर एक फोटो में हम एडिटिंग करेंगे, कि हर एक फोटो को हम लोग इफेक्ट चेंज करेंगे, एडजस्ट करेंगे। But in case if you think कि जो फोटो मैंने यहाँ पे डाली है उसका ब्राइटनेस कम है, थोड़ा सा मैं उसको एडजस्ट कर देती हूँ उसका ब्राइटनेस, तो क्या करना है मुझे, एडजस्ट जो नीचे लिखा हुआ है ना यहाँ पे लाइन में, बस मुझे एडजस्ट के आइकॉन में क्लिक करना है और तभी मुझे यहाँ पे खुल जाएगा ब्राइटनेस। यहाँ पे मैं ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकती हूँ, कॉन्ट्रास्ट को एडजस्ट कर सकती हूँ if I want to. तो ये सब करके आप लोग फोटो को थोड़ा सा डिफरेंट बना सकते हो if you want to make it from the original one. Satisfied with the photo, photo से आप सेटिस्फाइड हो। अभी टेक्स्ट जो लिखा गया है उस टेक्स्ट को आप चेंज करना चाहते हो, इस टेक्स्ट को आप नहीं चाहते हो कि ऐसा रहे, कुछ और आप यहाँ पे लिखना चाहते हो। क्या करना है, मान लीजिए अभी ये फोटो जो मैंने बनाया है ये डॉगी का फर्स्ट ईयर बर्थडे है, ओके, तो इसीलिए हैप्पी बर्थडे तो ठीक है, साथ में अगर मैं कुछ और लिखना चाहती हूँ तो मुझे क्या करना है, जहां पे भी मैं कुछ एडिट करना चाहती हूँ, जो भी टेक्स्ट में मैं एडिट करना चाहती हूँ, मुझे बस वहां पे टैप करनी है। जैसे ये नीचे वाला wishing you an exciting awesome year ahead. Okay, तो यहाँ पे मैं कुछ अगर लिखना चाहती हूँ कि may you have a life filled with joy and lots of toys to play with. Okay, तो यहाँ ये मैंने लिख लिया जो भी मुझे चाहिए, वैसे आप यहाँ पे लिख सकते हो। ये लिख के सपोज रेडी है। उसके बाद ये नीचे जो है ना www.greatapp.com, इसको अगर मैं रिमूव करना चाहती हूँ because this is not something I want in my picture अभी, यहाँ पे अगर आप चाहो तो ऐसे भी आप लिख सकते हो if you want to put your name, कि आपने इसको भेज रहे हो आप किसी को, है ना, तो आप यहाँ पे लिखना अगर चाहते हो कि फ्रॉम your loving loving दीदी, अगर मैं भेज रही हूँ सपोज मेरे डॉगी को ऐसे, तो अभी इस फॉन्ट को अगर मैं कुछ भी चेंज करना चाहती हूँ कि फॉन्ट का साइज, फॉन्ट का स्टाइल, तो ऐसे मैं यहाँ पे चेंज कर सकती हूँ। जैसे फॉन्ट मैंने क्लिक किया, फॉन्ट पे क्लिक करते ही मेरे पास यहाँ पे ना फॉन्ट के बहुत सारे स्टाइल्स आ गए हैं। जो भी स्टाइल आप चाहो वैसे आप सिलेक्ट कर सकते हो आपके विश के अकॉर्डिंग। देखिए कितने सारे फॉन्ट के स्टाइल्स यहाँ पे आ गए हैं। मैंने फॉन्ट का ये स्टाइल सिलेक्ट किया। अभी टेक्स्ट को आप जहां भी चाहो, टेक्स्ट बॉक्स, बस टेक्स्ट को ऐसे टैप करना है, आप इसको मूव कर सकते हो जिस भी जगह पे आप चाहो। थोड़ा सा छोटा करके इसको पूरा देख लेते हैं। मेरे हिसाब से ये परफेक्ट है। अगर आप चाहो कि ये बैकग्राउंड का जो कलर है उसको भी मैं चेंज करना चाहूँ तो आप उसको कैसे चेंज करोगे? ये जो पूरा हमारा पिक्चर है, हमने जो अभी ये पूरा ग्रीटिंग कार्ड बनाया है, बस आपको इसमें टैप करना है, बाहर टैप करना है, बस ग्रीटिंग कार्ड में टैप करना है। टैप करते ही नीचे देखिए replace, colour, effect, filter, adjust, crop, बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं। फिर से अगर इसका कलर मैं चेंज करना चाहती हूँ, बैकग्राउंड का कलर में मैं टैप करूंगी, कलर में टैप करते ही मेरे पास कितने सारे कलर ऑप्शंस आ गए हैं। कुछ भी कलर ऑप्शन से हम लोग यहाँ पे कलर दे सकते हैं। अगर मान लीजिए ये मैं किसी भी कलर को देना चाहती हूँ, जैसे if I want to put something like yellow, तो येलो दे सकते हैं हम लोग, ऑरेंज ऑरेंज दे सकते हैं, कुछ भी आप चाहो दे सकते हैं। मैंने अभी इसको ऑरेंज रख दिया है, काफी ब्राइट सा कलर लग रहा है, और डॉग का कलर क्योंकि थोड़ा सा फॉन कलर है तो इसमें orange colour showing very much bright and effect to the colour. If I want to add, जैसे अभी चेलना जी ने बताया कि यहाँ पे अगर मुझे और कुछ लिखना है जो यहाँ पे मैं चाहती हूँ कहीं और पे रहे, तो मुझे क्या करना है, right hand side, left hand side नीचे देखिए, लेफ्ट हैंड साइड नीचे एक प्लस का साइन है, उस प्लस के साइन में अगर मैं टैप करती हूँ तो ऐसा एक स्क्रीन खुल जाएगा। वहां पे एलिमेंट्स, गैलरी, अपलोड, टेक्स्ट, तो टेक्स्ट में जाना है। टेक्स्ट में जाने से मुझे यहाँ पे ना और बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे जहाँ पे मैं टाइप कर सकती हूँ, कोई भी टेक्स्ट यहाँ पे इंसर्ट कर सकती हूँ। Add a heading, add a sub heading, add a little bit of little bit of body text. वैसे करके आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। Suppose I am taking add a heading, तो एड अ हेडिंग होने से वो थोड़ा बड़ा साइज में आएगा। तो वहां पे अगर टैप करती हूँ तो मेरे पास फिर से कीपैड खुल जाएगा। Whatever I want to write उसको मैं लिख के कहीं पे भी, if I am satisfied with that, तो क्या करना है मुझे, बस इसको कहीं पे भी मैं इसको ऐसे डाल सकती हूँ, उसको रख सकती हूँ, ऐसे प्लेस कर दिया। आप अपने फिंगर से आपको जो भी आपको चाहिए ना, आपको अगर आप मूव करना चाहते हो, आपके फिंगर से आप इसको मूव करके कहीं पे भी प्लेस कर सकते हो। If you think कि आपने जो अभी अप्लाई हो, आपने जो किया है, if you want to undo it, if you want to remove it, बस उस पार्ट को आपको रिमूव करना है, स्टेप को जो अभी आपने किया है, क्या करना है आपको अंडू करना है। उसके लिए बहुत ही इजी ऑप्शन है, लेफ्ट हैंड साइड टॉप पे, लेफ्ट हैंड साइड टॉप पे हमें क्या दिख रहा है, हमें दिख रहा है एक होम का आइकॉन, उसके साइड में एक एरो है pointing towards the left, okay. तो वो वाले एरो में हमें टैप करना है और वो अंडू हो जाएगा जो भी हमने अभी किया है उस स्टेप को अगर हमें हटानी है। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पे ना एक डस्टबिन का भी मुझे एक आइकॉन दिख रहा है। When I am tapping on this text, ये टेक्स्ट में मैंने जब टैप किया है साथ ही साथ मुझे यहाँ पे एक डस्टबिन का आइकॉन भी दिख रहा है। तो मैं दोनों वेज में इसको हटा सकती हूँ। अभी जो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है, मैं डस्टबिन वाले में टैप करती हूँ और ये हट गया। If I think कि अभी जो मैंने बनाया है that is perfect, good to go, इसको मैं सेव कर सकती हूँ, इसको मैं सेंड कर सकती हूँ किसी को भी, या फिर मैं चाहूँ अगर इसको मैं कहीं पे स्टेटस डाल सकती हूँ, किसी को भेज सकती हूँ। जिसका ये डॉगी है उसका इसके साथ बहुत इमोशंस अटैच्ड होगा, राइट। तो जब मैं उसको उसके डॉगी के बर्थडे का एक ग्रीटिंग कार्ड बना के भेजूंगी, how happy will that dog owner be seeing this card for his dog, right. तो वैसे ही हम इस किसी को भी भेज सकते हैं। अभी इसको सेव करना है। सेव करने के लिए मुझे क्या करना है, राइट हैंड साइड टॉप पे देखिए we have four icons. Right hand side top पे एक एरो है, हम राइट साइड से आ रहे हैं, एक एरो है going towards the top, one arrow pointing towards the bottom. हमें लेना है the arrow pointing towards the bottom. मैंने जो एरो है पॉइंटिंग टुवर्ड्स the bottom को सिलेक्ट किया तो मेरा सेव हो जाएगा। And the arrow going towards the external side, going towards out, उसको अगर मैं लेती हूँ तो फिर वो शेयर ऑप्शन आएगा, वहां पे किस साइज में मुझे सेव करना है, वहां पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो उससे बेटर है आप जो एरो बॉटम की तरफ जा रहा है उसको आप लीजिए तो वो डायरेक्टली सिलेक्ट हो जाएगा। बॉटम की तरफ जो एरो है अभी मैं उसमें टैप करूंगी। मैं फिर से आप लोग को दिखा रही हूँ कौन सा वाला एरो है, क्योंकि ऑलरेडी मेंबर्स ने पूछा था। ये वाला एरो देखिए, ये वाला, ये वाला एरो, ठीक है, ये वाला एरो जिसमें अभी मैं बस ये ब्लू कलर का पॉइंटेड बना के आपको दिखा रही हूँ ना, ये वाला एरो आपको लेना है। ये वाला एरो, ये वाला एरो को जब आप क्लिक करोगे तो आपका सेव हो जाएगा। अभी हम इसमें टैप करेंगे और इसको सेव कर लेंगे, सेव एज इमेज, और वेव्स बनते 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 हमारे पूरे ग्रीटिंग कार्ड को कवर कर लेगी और हमारा ग्रीटिंग कार्ड सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद हमें ऑप्शंस आ जाते हैं, if you want to share to anyone, तो शेयरिंग का ऑप्शन आ जाता है। तुरंत अगर आप किसी को शेयर करना चाहते हो, जैसे बहुत सारे मेंबर्स ने बना के ऑलरेडी मुझे भेज दिया है, वैसे अगर आप तुरंत किसी को भेजना चाहते हो तो आपको बस जिससे भी आप भेजना चाहते हो, व्हाट्सएप से आप भेजना चाहते हो, चाहे इंस्टाग्राम से आप भेजना चाहते हो, वैसे आप सिलेक्ट करके भेज सकते हो। अगर व्हाट्सएप से हम भेजना चाहते हैं, बस व्हाट्सएप को सिलेक्ट करना है, जिस भी पर्सन को आप भेजना चाहते हो उनका नाम ढूंढ लीजिए व्हाट्सएप में और बस उनका नाम टैप कीजिए, ग्रीन कलर एरो में जाइए। यहाँ पे आपको अगर कुछ लिखना है तो आप दूसरा कुछ लिख सकते हो। गुड इवनिंग लिख लिया मैंने यहाँ पे, और मैं अगर रेडी हूँ इसको भेजने के लिए, ऑल सेट टू सेंड, तो मैं क्या करूंगी, ग्रीन कलर एरो में जाके जैसे हम व्हाट्सएप में जनरली भेजते हैं वैसे आप लोग भेज सकते हो। भेज लिया, फोटो हमने थोड़ा सा एडिट करके ग्रीटिंग कार्ड बना लिया दो फोटोज का। आज हमने दो ग्रीटिंग कार्ड्स बनाने सीखे, एक में तीन फोटोज डाल के, एक में दो फोटोज डाल के। वैसे आप लोग भी सीख सकते हो, आप लोग बना सकते हो। देखते हैं हमारे मेंबर्स ने क्या क्या बनाए हैं। I hope they will like if I show it to everyone. Last time बनाए थे बहुत सारे मेंबर्स ने, देखिए आते ही जा रहे हैं मुझे फोटोज मेंबर्स के, जो मेंबर्स ने ऑलरेडी बनाए हैं। So I'll show it to all of you one by one. एक मुझे ये भेजा है, ये किसने भेजा है, भारती जी ने। यस, भारती जी का हम देखते हैं भारती जी ने क्या बनाया है। Okay Bharti ji, this is lovely. Bharti ji बहुत ही प्यारा आपने बनाया है। This is awesome members, आप लोग भी ऐसे ट्राई कर सकते हो। देखिए भारती जी ने कितना सुंदर बनाया है, ऐसे आप लोग भी ट्राई कीजिए। उन्होंने देखते देखते इस सेशन में ऑलरेडी दो बना ही लिए हैं अपने ग्रैंड किड्स का, अपने फैमिली के फोटोज को यूज करके। आप लोग भी ऐसे ट्राई कीजिए। Wow that's lovely. Sneh ji ने भी बनाई है, देखिए स्नेह जी ने भी बनाई है। Chinmayi thank you, love you Sneh ji, it's very beautiful, lovely, just done. ये भी बनाया है देखिए। Happy evening Chinmoy. Members are getting so quick, that's lovely to see. और ये शायद बीनू चोपड़ा जी ने बनाई है। बीनू चोपड़ा जी ने तो इतने सारे बना दिए। Wow Beenu ji, thank you for coming my dear Tanshi, God bless you बेटा। किसी का बर्थडे भी उन्होंने बनाया है, डियर राघव हैप्पी बर्थडे। जैसे ही मैंने दिखाया सेम वैसे ही बीनू जी ने बनाया। बहुत बढ़िया बीनू जी, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लग रहा है देख के।
ये चेलना जी ने बनाई है। चेलना जी तो बहुत ही सुंदर सुंदर बनाती है। गुड लक डियर गरिमा। ये कितने सारे ग्रीटिंग कार्ड्स उन्होंने बनाए। ऑसम, बहुत अच्छा लग रहा है देख के कि मेंबर्स कितनी जल्दी जल्दी they are making this things and very beautiful. Pushpa ji ने, जो पुष्पा जी से हम अभी बात कर रहे थे, पुष्पा जी बता रही थी कि दिखा सकते हो आप मेरा, देखिए पुष्पा जी ने बनाया है। I love my grandson, thank you Chinmoy ji, thank you Pushpa ji, lovely, बहुत ही अच्छा लग रहा है देख के, thank you so much. आप लोग क्योंकि यहाँ पे सेव का भी ऑप्शन है, इसलिए साथ ही साथ सेव आप लोग सेंड भी कर सकते हो, सेव भी कर सकते हो, तो क्विक हो रहा है। ये हमें भेजा है नीलम जी ने, नीलम जी ने भी बनाया है, देखिए हैप्पी बर्थडे डियर आयुषी अनुषी, ये बनाया है। फिर यहाँ पे और ये बनाया है एक हैप्पी बर्थडे अपने ग्रैंडसन का, पूरा बर्थडे का यहाँ पे फोटो वोटो डाउनलोड करके फोटो डाल के, so creative, so beautiful, lovely, कितना अच्छा लग रहा है मुझे देख के आप सभी के क्रिएटिविटीज को। ये भी बनाया है किसी मेंबर ने। Arlene Jean has made it very beautiful, Arlene ji, lovely. The list is going on. कितने सारे मेंबर्स ने इतने प्यारे प्यारे बनाए हैं। ये देखिए इफेक्ट्स के साथ वीडियो डाल के, the video is moving, so so beautiful. कितना अच्छा लग रहा है मुझे देख के, this is so beautiful. Effects डाल के, वीडियो डाल के, यहाँ पे टाइप भी कर दिया है उन्होंने। They are learning each day, हर दिन मेंबर्स आके यहाँ पे सीख रहे हैं और कितना प्यारा बनाया है। ये हमें बना के भेजा है मीना तनेजा जी ने, बहुत ही प्यारा मेंबर्स ने बनाया है and everything is looking so so beautiful. ये देखिए हैप्पी बर्थडे, और एक बना के हमें अभी भेजा है भारती जी ने, बहुत प्यारा, मुझे बहुत अच्छा लगा देख के कि मेंबर्स ट्राई कर रहे हैं, every moment they are trying something new. और मुझे और एक भेजा था I think, क्योंकि आपने <laughs> किसी ने ये भेजा था हमारे Khyaal के व्हाट्सएप उसमें, तो मैं I hope ये खुल जाए जल्दी, थोड़ा सा स्लो है, थोड़ा सा लैग करता है। यस, हाँ, दीपा मित्तल जी ने जो भेजा था, नहीं नहीं है, let be check करती हूँ मैं आराम से थोड़ा सा इसको, नहीं ये तो नहीं है। ओके, तो मैं चलती हूँ आपके पास क्वेश्चन एंड आंसर्स के लिए। आपके जो भी क्वेश्चन है आप लोग पूछ सकते हो मुझे। हाँ जी माला मेहता जी बताइए।
Good evening Chinmay ji.
Good evening.
आपके सेशंस माइंड ब्लोइंग बहुत अच्छे रहते हैं और इतनी छोटी छोटी चीजें हम लोग जैसे इमोजीज भेजते हैं तो अब लगता है कि कार्ड्स छोटे छोटे बना के भेजें, और इतनी पेशेंटली आप लोग समझाते हैं ना, hats off.
Yes,
Thank you so much.
thank you. Emojis के साथ अभी आप लोग व्हाट्सएप में और एक फीचर आया अवतार का, तो अपने खुद के स्टिकर्स बना सकते हो आप लोग।
हाँ, अवतार का। हाँ, <laughs> बहुत मजा आता है, बहुत अच्छे से आप लोग सिखाते हैं।
हाँ, वो आप यूज कीजिए। <laughs>
Thank you so much.
Thank you Mala ji, आप सभी का प्यार है जो हम लोग करते हैं आप लोगों के लिए, ताकि आपको पसंद आए। कुछ भी सजेशंस हो तो हमें बताइएगा, जो भी आपको पसंद है।
Thank you.
Thank you. हाँ जी वीना चोपड़ा जी।
हेलो,
यस वीना जी बताइए।
आपको आवाज आ रही है अब मेरी?
बिल्कुल,
हाँ, मैंने आपको कार्ड बना के भेजे, अच्छे लगे?
यस, बहुत ही प्यारा। आप सभी के कार्ड्स बहुत सुंदर होते हैं, मुझे बहुत पसंद आया। Thank you so much.
क्योंकि हमारी टीचर बढ़िया है ना, टीचर सुंदर है।
<laughs> आप लोग इतना सेशन के साथ साथ ही बना के भेज देते हो ना, मतलब सच creative.
आज दो लोग का Birthday था, आज दो लोग का बर्थडे था, तो मैंने कहा साथ के साथ ही बना के उनको भेज दिया।
Awesome awesome, that's lovely. <laughs> बहुत अच्छा किया।
अब मैं एक वीडियो बना के भेज रही हूँ उन लोग को ना, बर्थडे का, वो ट्राई कर रही।
बहुत बढ़िया, ऑसम, ट्राई कीजिए, lovely, most welcome.
Thank you.
Yes Bharti ji, बहुत बढ़िया आपने बनाया।
अच्छा, thank you. अच्छा, वो नीचे जो मैंने आपको भेजा ना, तो नीचे पूरा जो लिखेला, वो लिखेला जो आता है take a look at my Canva, वो कैसे रिमूव करने का?
वो जब आप भेजते हो ना, भेजते के समय आपको ना एक बॉक्स आएगी, मैंने अभी वो आपको दिखाया था, भेजते समय एक बॉक्स आती है, तो वहां पे उस बॉक्स में आप उसको बैक स्पेस करके, जैसे आप कोई भी मैसेज में लिखते हो ना, वैसे आप दूसरा कुछ भी लिख सकते हो, या फिर उसको पूरा रिमूव भी कर सकते हो बैक स्पेस करके।
हाँ, वो मेरे वो समझ में नहीं आया, वो जरा मैं किचन में थी ना इसके लिए, तो प्लीज जरा एक बार आप बताएंगे प्लीज।
अभी दिखा देती हूँ, आप मेरा स्क्रीन देखिए।
हाँ
ठीक है, ये देखिए कैनवा पे आ गए हैं। हाँ, अभी इसको सेव तो कर लिया फिर से, ठीक है।
हाँ,
अभी सेव करते के बाद ही वो आता है ना भेजने का, तो मैं क्विकली इसको सेव कर लेती हूँ।
राइट,
यहाँ पे देखिए सेव करने के बाद अभी हाँ सेव हो गया। तो ये नीचे वाले जो ऑप्शंस आ गए ना व्हाट्सएप पे, यहाँ तक तो आप लोग करेक्ट ही जा रहे हो। बस अभी व्हाट्सएप पे जाने के बाद जिसका भी आप नाम में सेव सेंड करना चाहते हो, तो बस उसका ऐसे नाम सिलेक्ट किया आपने, नीचे वाला ग्रीन कलर एरो आप क्लिक करते हो ना, वहां पे क्लिक करने के बाद वो ग्रीन कलर का एरो में क्लिक करने के बाद ऐसा स्क्रीन आता है।
हाँ हाँ हाँ, राइट, हाँ,
तो यहाँ पे ना ग्रीन एरो में क्लिक करने से पहले देखिए take a look at my Canva वो वाला लिखा हुआ आ रहा है ना, इसमें आप अगर अपना फिंगर डालते हो तो ये पूरा कीपैड खुल जाता है।
राइट, हाँ,
फिर आप जैसे कीपैड को यूज करते हो वैसे यूज करके इसको बैक स्पेस करके रिमूव कर सकते हो।
अच्छा, समझी।
समझ रहे हो? जैसे आप यहाँ पे लिखते हो वैसे आप यहाँ पे लिख सकते हो, इसको हटा सकते हो बैक स्पेस करके। कीपैड का यूज है पूरा।
ये यहाँ ये जो अपने राउंड है ना वन, वहां तक मैंने क्लिक किया और सेंड किया ना, तो ओनली खाली लिखा हुआ, फोटो नहीं गया इसके लिए।
हाँ, वन वाला मतलब ये व्हाट्सएप का एक वो फीचर है कि वन टाइम व्यू, इसीलिए।
अच्छा, तो वहां पे यहाँ पे लिखने का एड कैप्शन लिखा है उसके ऊपर लिखने का।
हाँ, यहाँ पे हाँ हाँ हाँ, राइट, ठीक है,
ओके, मैं ट्राई करती हूँ एक बार।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, आप ट्राई करके मुझे ही भेज दो।
ओके,
<laughs>
भेजती हूँ, इसलिए मुझे मालूम पड़ेगा। ओके।
हाँ जी, हाँ जी, या ओके, टेक केयर। और भी मुझे आ रहे हैं back to back messages, I can see. Chilna ji ने भेजे हैं, वाह ये तो पूरा होली वाला है। Had a wonderful and colorful Holi, lovely Chilna ji. <laughs> I can't stop showing you all, you know, members इतने प्यारे प्यारे बना रहे हैं। ये किरण लता जी ने भेजा है, ये भी बहुत सुंदर है Kiran ji, lovely, thank you so much. Next I can see और किसी का आया था मुझे, हाँ बीनू जी, बीनू जी तो बना ही रही है। Beenu ji enjoying I think ना, बीनू जी बहुत आप एंजॉय कर रहे हो बना के, लवली। वीना जी, सॉरी बीना जी, बहुत प्यारा प्यारा बना रहे हो, बहुत सुंदर, लवली। चलते हैं और किसी मेंबर का अगर हैंड रेज है, कोई क्वेश्चन है। यस नीलम जी बताइए। यस नीलम जी, आपका आवाज मुझे नहीं आ रहा है। नीलम जी आपकी आवाज कट हो रही है, थोड़ा सा नेटवर्क में इश्यू है क्या आज? आपकी आवाज नहीं आ रही है मुझे, मैसेज कर दीजिए। Thank you so much, आपने बनाया, मैंने दिखाया सबको, बहुत अच्छा लगा मुझे। ऐसे ही क्रिएटिव होते रहिए और इतना कोऑपरेट करने के लिए, एंजॉय करने के लिए हमारे सेशंस को thank you, thank you so much. मुझे नीलम जी की आवाज नहीं आ रही है, नेक्स्ट मैं चलती हूँ मीना जी के पास। जी मीना जी,
हाँ चिन्मयी जी, मेरा ना कभी कभी कीबोर्ड नहीं आता, मतलब जैसे उसमें कुछ भी लिखना अपना ऐड करना होता है ना, तो आपने अभी बताया कि जैसे यहाँ पे क्लिक करा ये स्क्वायर आ गया, लेकिन नीचे कीबोर्ड तो आया नहीं।
एडिट वाला आ रहा है नीचे।
नहीं, एडिट भी नहीं आ रहा, उसमें आ रहा है रिप्लेस या प्लस साइन है, इफेक्ट, फाइल, फिल्टर, एडजस्ट और crop, animated, transparency, position, nudge, keyboard नहीं आ रहा।
वो ना आपका टेक्स्ट बॉक्स आ रहा है वहां पे, जो लिखा हुआ है, वो आ रहा है आपका, कुछ लिखा हुआ है वहां पे उस फोटो आपने जो जो लिखा है
ऊपर नहीं, टेक्स्ट लिखा तो thank you for your support है ना, तो मैं इसके नीचे कुछ अगर ऐड करना चाहूँ तो उसके लिए आपने बोला था ना क्लिक करना, वहां पर मैंने क्लिक करा।
आप हाँ, आप क्या कीजिए, वो जो प्लस साइन है ना, प्लस साइन जो वहां पे टैप करके वहां पे टेक्स्ट आ रहा है, टेक्स्ट, उसको स्क्रॉल कीजिए लेफ्ट टू राइट, टेक्स्ट है।
हाँ, जो उसमें अच्छा उसमें ऊपर आता है टेम्पलेट्स एंड स्टाइल्स, और नीचे ऑल रिजल्ट्स, उसमें है elements, camera roll, update, design, बस यही है।
हाँ नहीं, हाँ एलिमेंट अपलोड, फिर उसके बाद टेक्स्ट भी है, उसको स्क्रॉल कीजिए, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ लेके जाइए,
हाँ, आ गया, टेक्स्ट आ गया। ठीक,
टेक्स्ट में आप उसको ले लीजिए add a sub heading, add a sub heading ले लोगे तो फिर टेक्स्ट बॉक्स एक आ जाएगा, फिर उस टेक्स्ट बॉक्स में टैप करोगे तो कीपैड खुल जाएगा।
okay, thank you so much, thank you.
Lovely, take care. और भी कोई क्वेश्चन है मेंबर्स तो आप लोग मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हो, मेरा नंबर आपके पास है, जो भी आप बनाते हो। Bharti ji I can see आप हैंड रेज कर रहे हो, हम आएंगे आपके पास। कोई भी क्वेश्चन होगा आप लोग पर्सनली मुझे रीच कर सकते हो। <clears throat> In case बनाते वक्त अगर आपको कोई दिक्कत आ रहा है या फिर आप शेयर करना चाहते हो कि आपने क्या बनाया है, I would love to see. Yes Bharti ji बताइए।
वन पे क्लिक किया वो तो फिर खाली फोटो जैसा खुल गया, फोटो नहीं गया।
हाँ, फोटो नहीं गया क्योंकि फोटो नहीं, एक ही बार वो खुलेगा <laughs> तो एक बार आप खोलोगे ना तो उसके बाद और नहीं खुलेगा, क्योंकि वन वाला आपको सिलेक्ट ही नहीं करना है, वन वाला आपको नहीं डालना है, one is for one time view, एक बार देखने के लिए, तो उसको सिलेक्ट ही मत कीजिए कभी भी।
हाँ।
जब आप कुछ भी फोटो वोटो भेजते हो तो वन टाइम व्यू मत कीजिए। वो बेसिकली हम किसी को भेजते हैं, मान लीजिए हम किसी को एक ही बार अपना कुछ दिखाना चाहते हैं, जो फोटो वगैरह ना, तो उसके लिए, ठीक है। I can see Pushpa Sinha ji. Ji Pushpa ji,
हाँ, ये वीडियो वाला कैसे करेंगे? वो फोटो की जगह वीडियो अपलोड कर देंगे।
हाँ हाँ, राइट राइट, फोटो अभी हमने फोटो यूज किया ना, उसकी जगह पे आप वीडियो यूज कर सकते हो।
Okay, thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you dear members, हमें ज्वाइन करने के लिए, हमारे सेशंस को एंजॉय करने के लिए। अगर आपके पास कोई भी सजेशन है कि आप और कुछ सीखना चाहते हो, कोई नए एप्लीकेशन को सीखना चाहते हो, या फिर किसी भी एप्लीकेशन में आपको दिक्कत आ रही है उसको आप लोग लर्न करना चाहते हो, तो आप लोग उसके बारे में भी हमें बता सकते हो। Will do a research, will try to find out कि हम उसको कैसे यूज कर सकते हैं आपके बेनिफिट्स के लिए, आप लोग के एंजॉयमेंट के लिए, और उसको भी हम लेके आएंगे आपके पास। कोई भी क्वेरीज होगा तो आप लोग मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो इस Canva के एप्लीकेशन के रिगार्डिंग। इंस्टॉल करके देखिए, यूज करके देखिए, अगर अच्छा लगता है तो you can try on, you can send many things to many people as well.
और एक रिमाइंडर है, कल हमारा तंबोला का गेम है, तो अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो फिर <laughs> रजिस्टर कर लीजिए। रात के 9 बजे तक का ही टाइम है। टिकट्स के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन होने से आप हमें 3 बजे से पहले कल रीच कर सकते हो, हम आपको हेल्प कर देंगे उसके रिगार्डिंग। रजिस्टर करना मत भूलिएगा खाली। I would like to thank my team members, Yogini ji, Gloshel, Vikas, Raisa for being there on the session and helping me throughout the session. Thank you everyone. Have a great evening. Take care.
Please like, subscribe and press the bell icon to get notified for new videos.